Hello guys, welcome to TechBuzz. तो मार्केट में एक न्यू स्मार्ट वॉच लॉन्च हो चुकी है boult Drift के नाम से, और इस स्मार्ट वॉच की ये खासियत है कि ये सिर्फ 2000 रुपीज़ में आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर देती है। मतलब इसमें आपको डेडिकेटेड माइक और स्पीकर्स मिलते हैं। तो आज मैं इसका In-depth review करूंगा, बात करूंगा इसके फीचर्स की और देखेंगे कि वॉइस कॉलिंग के लिए ये वॉच कैसी है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको फ्यूचर वीडियो नोटिफिकेशन आ सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यह है boult Drift का बॉक्स। बॉक्स पर टॉप में है boult की ब्रांडिंग, नीचे मेंशन है इसका मॉडल नेम ड्रिफ्ट, सेंटर में इमेज है जो बताता है कि ये वॉच दिखती कैसी है, और नीचे है इनका tagline track your life. Back में मेंशन है इसके बॉक्स कंटेंट, मैन्युफैक्चरिंग डिटेल और प्राइस।
बॉक्स पर इसकी प्राइस है 8000 रुपीज़, बट आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से खरीदेंगे तो आपको ये 2500 में मिल जाएगी।
तो फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। बॉक्स में सबसे ऊपर है ये यूज़र मैनुअल। मैनुअल में वॉच को पेयर कैसे करना है, यूज़ कैसे करना है, डूज एंड डोंट्स और वारंटी के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट है हमारी Boult Drift smart watch, black belt और डार्क ग्रे डायल के साथ। फिलहाल इसे साइड में रख लेते हैं। नेक्स्ट है ये USB to magnetic point charging cable watch को चार्ज करने के लिए, और साथ में 100 रुपीज़ का वाउचर कोड भी दिया गया है। इसमें 1.69 इंच का TFT HD display दिया गया है विद 218 ppi density. इसीलिए डिस्प्ले काफ़ी शार्प है और स्क्रीन काफ़ी वाइब्रेंट है, और टच रिस्पॉन्स भी इसका काफ़ी अच्छा है। UI भी काफ़ी स्मूथ है इसका, कोई लैग या जिटरीनेस नहीं है। फ्रंट ग्लास चारों कॉर्नर से कर्व्ड है और साइड फ्रेम पर क्राउन बटन है जो होम बटन का काम करता है, और फ्रेम पर ब्रश मेटेलिक फिनिश दिया गया है जो एक प्रीमियम लुक देता है वॉच को। बैक में माइक, मैग्नेटिक चार्जिंग पॉइंट और इसके हार्ट रेट और SpO2 sensors है। इसे फुल चार्ज होने में अप्रॉक्सीमेटली 1 घंटा लगता है। यहाँ पर इसका स्पीकर, जहाँ से फ़ोन से कनेक्ट करके आप म्यूजिक भी सुन सकते हैं।
ओवरऑल लुक्स में वॉच प्रीमियम लगती है और कहीं से भी 2500 की नहीं लगती।
स्ट्रैप पर यहाँ पर boult की ब्रांडिंग दी गई है और स्ट्रैप के लिए स्किन फ्रेंडली सॉफ्ट मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है और इसकी भी क्वालिटी प्रीमियम है। और ये स्ट्रैप रिमूवेबल है, तो आगे जाकर आप इसमें दूसरे कलर या पैटर्न के स्ट्रैप भी अटैच कर सकते हैं। आउटडोर में भी डिस्प्ले आराम से विजिबल रहता है क्योंकि इसकी पीक ब्राइटनेस है 475 निट्स, तो आउटडोर में आपको यूज़ करने में कोई इशू नहीं आएगा। Boult Drift IP68 certified water resistant भी है, तो स्वेट, वाटर स्प्लैश या रेन में आप बिना टेंशन लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करके आप इसका वॉच फेस चेंज कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे एडिशनल वॉच फेसेस भी मिलते हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा। अब फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले इसमें आपको स्लीप मॉनिटर मिलता है, जिसमें आप देख सकते हैं कि आप कितने देर तक और कितनी गहरी क्वालिटी नींद में सोए थे। नेक्स्ट है ये हार्ट रेट मॉनिटर। इसे ऑन करने पर नीचे सेंसर्स ऑन हो जाते हैं और इसमें आपको मैनुअली हार्ट रेट चेक करना है या फिर हमेशा इसे ऑन रखना है, उसको भी आप सेट कर सकते हैं। इसमें नीचे जोन भी दिया गया है कि कितना रेंज सेफ है। नेक्स्ट है ब्लड प्रेशर मॉनिटर। इसके डेटा को मैंने सेफ्टी के लिए मेडिकल इक्विपमेंट के साथ क्रॉस चेक भी किया है और इसकी एक्यूरेसी अराउंड 95 से 97% है, क्योंकि कभी कभार थोड़ा डिफरेंस आता है वॉच और इक्विपमेंट की रीडिंग में।
नेक्स्ट है SpO2 sensor, जो आजकल काफ़ी काम आता है कोरोना की वजह से, और इसमें भी नीचे रेंज दिया गया है कि कितना रीडिंग तक सेफ है। नेक्स्ट इसमें आपको exercise modes मिलते हैं, जैसे कि वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग, स्किपिंग और कई सारे आउटडोर गेम्स के डिफरेंट मोड्स। आपको इसमें स्टॉप वॉच भी मिलता है। इसमें टोटल 60 workout modes है, जिसमें से कुछ यहाँ पर विजिबल है और कुछ को आप ऐड कर सकते हैं, जैसे water sports, boxing, ice skating, dancing and many more. आपकी एक्टिविटीज़ में आप कितने स्टेप चले हैं, कितना डिस्टेंस कवर किया है और उससे कितने कैलोरीज बर्न हुए हैं, उसका भी आप ट्रैक रख सकते हैं वॉच में। नेक्स्ट है वेदर ऐप। इसमें आप वीकली रिपोर्ट देख सकते हैं वेदर की, और सिटी आपको अपने फ़ोन से सेट करनी पड़ती है। इस वॉच को आप एज अ अलार्म क्लॉक भी यूज़ कर सकते हैं और मल्टीपल अलार्म सेट कर सकते हैं। बाकी इसे आप as a timer stop watch भी यूज़ कर सकते हैं और फाइंड my phone app के थ्रू आप अपने फ़ोन को लोकेट कर सकते हैं। इस वॉच में एक यूनिक फीचर जो मुझे लगा वही कि इसमें आप गेम्स भी खेल सकते हैं। इसमें कुछ प्रीलोडेड गेम्स पहले से आते हैं, तो भले ही आपके फ़ोन में गेम नहीं है तो आप फ्री टाइम में डायरेक्टली अपने वॉच से गेम खेलकर टाइम पास कर सकते हैं। तो ये मुझे एक काफ़ी अच्छा फीचर लगा इसमें। बाकी सेटिंग्स में जाकर आप डिस्प्ले की ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं और स्क्रीन कितने देर तक अनलॉक रखना है उसका भी आप टाइम सेट कर सकते हैं। और जो मेनू है उसका भी लुक आप चेंज कर सकते हैं, जिसमें दो ऑप्शंस है, पहला है लिस्ट व्यू और दूसरा ग्रिड व्यू। और मुझे पर्सनली ये ग्रिड व्यू ज़्यादा बेटर लगता है क्योंकि इसमें जो सभी फीचर और ऐप्स है वो सामने ही विजिबल रहते हैं। बाकी सेटिंग्स में do not disturb और लो पावर मोड में दिया गया है। कॉल के नोटिफिकेशन पर आपको वाइब्रेशन चाहिए या रिंग एंड वाइब्रेशन दोनों भी आप सेट कर सकते हैं, या फिर सीधा म्यूट का भी ऑप्शन दिया गया है। बाकी इसे रीसेट, रिस्टार्ट और पावर ऑफ करने के ऑप्शंस भी दी गई है सेटिंग्स में। अबाउट में जाकर आप वॉच के कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल चेक कर सकते हैं, जैसे मैक एड्रेस वगैरह। स्मार्टफोन में इस वॉच के लिए जो ऐप डाउनलोड करना पड़ता है उसे आप इस QR code को स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हैं और ये वॉच android और iOS दोनों के लिए सपोर्टेड है। तो मैंने इसका boult fit app install कर लिया है अपने स्मार्टफोन में। इसमें आप steps, sleep, heart beat, blood pressure, oxygen सभी चीज़ों का पर डे, वीकली और मंथली रिपोर्ट देख सकते हैं। नेक्स्ट पेज पर जाएंगे तो वॉच की डिटेल और बैटरी विजिबल है। वॉच फेसेस में जाएंगे तो जो वॉच फेसेस वॉच में पहले से सेंड हो चुके हैं वो विजिबल है यहाँ पर। और अगर आपको और भी वॉच फेस चाहिए तो मोर वॉच फेस पर क्लिक कर सकते हैं। इसमें टोटल 140 वॉच फेसेस अवेलेबल है और आपको सिलेक्शन के लिए काफ़ी वाइड वैरायटी मिलती है। तो चाहे आपको फंकी कलरफुल वॉच फेस चाहिए या फिर सिंपल वॉच फेस, सभी यहाँ पर अवेलेबल है। फिर आप अपना फेवरेट वॉच फेस सिलेक्ट करके डाउनलोड कर सकते हैं और बस कुछ ही सेकंड में वॉच फेस आपकी वॉच में इंस्टॉल हो जाएगा। और अगर आप चाहें तो कस्टम वॉच फेस जैसे अपने पसंद के कोई भी फोटो का ऐसा वॉच फेस अप्लाई कर सकते हैं। साथ में वॉच फेस पर आपको टेक्स्ट कहाँ पर चाहिए, क्या अलाइनमेंट में और किस कलर में, वो भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। आपको वॉच पर कितने ऐप्स के नोटिफिकेशन चाहिए वो भी इस ऐप के थ्रू आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो मैंने तो फिलहाल सभी ऐप्स को अलाउ कर रखा है नोटिफिकेशन के लिए। अलार्म का तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। बाकी वॉच की कुछ और सेटिंग्स भी है यहाँ पर, जैसे time format, find watch, reminder to move, continuous heart rate monitor, control music from watch, battery saver, language और कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें। बाकी आपको पानी पीने के लिए रिमाइंडर या हार्ट बीट की वार्निंग या फीमेल मेंस्ट्रुअल साइकिल का रिमाइंडर चाहिए तो उसे भी आप यहाँ पर ऑन कर सकते हैं। इस वॉच पर time to time software updates भी मिलेंगे, तो आप अपग्रेड में जाकर उस अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं। रिस्ट को रोटेट करने में वॉच डिस्प्ले ऑटोमेटिक ऑन होता है और इसे ऑन या ऑफ करने का भी सेटिंग्स दिया गया है फ़ोन में।
बाकी वॉच के थ्रू आप म्यूज़िक को प्ले, पॉज या सॉन्ग को स्किप कर सकते हैं और यहीं से आप वॉल्यूम को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। जब वॉच फ़ोन से कनेक्टेड होती है तो इस स्पीकर से आप म्यूज़िक भी सुन सकते हैं और साउंड की क्वालिटी बस ठीक ठाक है। वॉच के थ्रू आप डायरेक्टली वॉइस असिस्टेंट को भी एक्टिवेट कर सकते हैं कुछ टास्क कंप्लीट करने के लिए। इस वॉच को एज अ शटर बटन भी यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ बटन पर क्लिक करेंगे तो फ़ोन में फ़ोटो कैप्चर होता है। फ़ोन के सभी नोटिफिकेशंस वॉच में आते हैं, जिससे आप कुछ नोटिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन नोटिफिकेशन को क्लिक करके आप पूरा मैसेज रीड कर सकते हैं, बट यहीं से रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं है। वॉच में इनहेल एक्सहेल की ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी दी गई है खुद को रिलैक्स करने के लिए। इसमें डेडिकेटेड डायल पैड भी मिलता है, तो ब्लूटूथ से कनेक्टेड रहने पर आप डायरेक्टली यहीं से नंबर डायल करके कॉल कर सकते हैं, आपको फ़ोन की ज़रूरत नहीं है। या फिर इसमें कॉन्टैक्ट्स भी सिंक कर सकते हैं आप और डायरेक्टली कॉन्टैक्ट्स को यहीं से क्लिक करके कॉल कर सकते हैं। अब चेक करते हैं इसके मेन फीचर जो है माइक एंड स्पीकर को।
हेलो,
हेलो।
तो ये मेरे पास ये boult की स्मार्ट वॉच है, ये ड्रिफ्ट नाम से। तो अभी मैं इसका माइक और स्पीकर टेस्ट कर रहा हूँ, तो मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है इसमें?
हाँ, क्लीन है।
और पीछे कोई बैकग्राउंड नॉइज़ वगैरह है, जैसे फ़ैन का नॉइज़ वगैरह?
नहीं नहीं।
बैकग्राउंड नॉइज़ नहीं है?
नहीं, कितने दूर से बात कर रहे हैं मतलब? ज़्यादा दूर से बात कर रहे हैं?
मैं तो थोड़ा दूर हूँ, मतलब मेरा कैमरा सेटअप है तो मैं लगभग 2 फीट दूर हूँ, तो भी कैसा आ रहा है साउंड?
नहीं, आ रही है आवाज़। तो भी अच्छा है साउंड।
ओके ठीक है।
लॉक स्क्रीन पर लेफ्ट से स्वाइप करेंगे तो आप रिसेंट ऐप्स देख सकते हैं और ऊपर से स्वाइप करेंगे तो कुछ शॉर्टकट्स अवेलेबल है, जैसे कि do not disturb mode, brightness, stop watch, camera shutter और फ्लैश लाइट, जिससे इसका डिस्प्ले एक्सट्रीम ब्राइटनेस पर ऑन हो जाता है। अब बैटरी बैकअप की बात करेंगे तो कंपनी ने 10 डेज़ की battery life क्लेम किया है, बट इस वॉच में आपको 7 से 8 दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा। बट अगर आप कंटिन्यूस हार्ट रेट वाला फीचर ऑन रखेंगे या फिर ज़्यादा कॉलिंग करेंगे तो मैक्स आपको 4 से 5 दिन का ही बैटरी बैकअप मिलेगा। बाकी ये वॉच 10 मिनट के चार्ज पर 2 दिन का बैटरी बैकअप भी दे देती है। तो दोस्तों ये था हमारा in depth review of Boult Drift smart watch. Watch price के हिसाब से काफ़ी फीचर रिच है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और ये one of the cheapest watch है फ्रॉम अ रेप्यूटेड ब्रांड जो कॉलिंग फीचर के साथ आती है। कॉलिंग के वक्त इसकी माइक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बट स्पीकर की क्वालिटी मुझे बस डिसेंट लगी। आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये वॉच कैसी लगी, और अगर आपको हमारा ये रिव्यू पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा लीजिए। हम जल्दी लौटेंगे ऐसे ही टेक एंड गैजेट वीडियोस के साथ। So till then stay tuned.